Hello everyone, welcome to UP online coaching. UP online coaching के इस चैनल पे आज से या इस वीडियो से श्री साधु शरण चौरसिया इंटर कॉलेज लहरी सुवरा संत कबीर नगर के प्रबंधक श्री सिद्धनाथ चौरसिया जी तथा श्रीमती रेशमा देवी महातम शर्मा उच्चतर माध्यमिक विद्यालय बरहा डाणी के प्रबंधक श्री अवधारी शर्मा जी के निर्देशन में आज से UP Board की हिंदी, UP Board Hindi Medium की कक्षा एक से लेकर के कक्षा बारह तक की सभी कक्षाएं इस चैनल पर संचालित होंगी। आप लोगों को उन दोनों प्रबंधक जी का धन्यवाद देना चाहिए, क्योंकि उन्होंने कहा है कि इन कक्षाओं पे कोई भी पेड वर्जन न लगाया जाए या किसी तरीके का रिस्ट्रिक्शन न लगाया जाए, जिससे कि सभी बच्चे, चाहे वो प्रदेश के हों, देश के हों, कहीं के हों, सभी बच्चे इस वीडियो का लाभ ले सकें। तो इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए हम देखते हैं आज कक्षा छः के गणित के अभ्यास एक को, जिसका नाम है प्राकृतिक एवं पूर्ण संख्याएं। वैसे तो सिलेबस में पूरे कक्षा छह के गणित के सिलेबस में पूरे सोलह चैप्टर हैं, लेकिन पहला चैप्टर जो है वह है प्राकृतिक एवं पूर्ण संख्या। तो, तो विलंब न करते हुए इसी श्रृंखला में आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज के गणित कक्षा छह के गणित अभ्यास एक प्राकृतिक एवं पूर्ण संख्या को। प्राकृतिक एवं पूर्ण संख्या, ये जो चैप्टर है इसमें पांच चीजों को हमको पढ़ना है। नंबर एक प्राकृतिक संख्या, नंबर दो पूर्ण संख्या, नंबर एक अनुवर्ती या उत्तरवर्ती संख्या और पूर्ववर्ती संख्या और स्थानीय मान। तो आते हैं प्राकृतिक एवं पूर्ण संख्या पे। प्राकृतिक एवं पूर्ण संख्या जानने से पहले हमको आवश्यक है कि हम जानें संख्या और अंक और संख्यांक क्या होता है। और मेरा ऐसा मानना कि संख्या, अंक और संख्यांक जानने से पहले आपको पढ़ना पड़ेगा संख्या पद्धति। तो आते हैं आज संख्या पद्धति पहले टॉपिक को उठाते हैं, पढ़ते हैं कि संख्या पद्धति होता क्या है। संख्याओं को लिखने, संख्याओं को लिखने एवं उनके नामकरण, नामकरण के सुव्यवस्थित नियमों को संख्या पद्धति कहते हैं। इसमें दशमलव पद्धति, अच्छा हमको संख्या पद्धति पढ़ना क्यों है? क्योंकि गणित में कोई भी चीज हमको पढ़नी हो, कोई भी चीज किसी न किसी पद्धति पर आधारित होती है। तो जैसे हो गया दशमलव संख्या पद्धति, द्विआधारी संख्या पद्धति, अष्टाधारी संख्या पद्धति और षोडशाधारी संख्या पद्धति। आगे भी और पद्धतियां हैं, लेकिन हम केवल मूल पद्धतियों को जानेंगे। तो इसीलिए हमको संख्या पद्धति जानना बहुत ही आवश्यक है। संख्याओं को लिखने एवं उनके नामकरण के सुव्यवस्थित नियमों को संख्या पद्धति कहते हैं। जैसे दशमलव संख्या पद्धति, अब इसको दशमलव संख्या पद्धति क्यों कहा गया है? क्योंकि इसमें दस संकेतों का प्रयोग किया जाता है। द्विआधारी संख्या पद्धति, इसको द्विआधारी संख्या पद्धति क्यों कहा गया है? क्योंकि इसमें दो अंकों का प्रयोग किया जाता है, जीरो और एक का। इसी क्रम में अष्टाधारी संख्या पद्धति, इसमें आठ संकेतों का प्रयोग किया जाता है। और षोडशाधारी संख्या पद्धति, इसमें सोलह अंकों का प्रयोग, सोलह संकेतों का प्रयोग किया जाता है, इसलिए हम इसको षोडशाधारी संख्या पद्धति कहते हैं, इसे अष्टाधारी संख्या पद्धति कहते हैं।
मूल रूप से अगर हम जाने दशमलव माने दस या दाशमिक संख्या पद्धति, द्व्याधारी, द्व्या संस्कृत में द्व्या का मतलब होता है दो, यानी कि दो संकेतों का प्रयोग जिसमें हो वो द्व्याधारी संख्या पद्धति। और अष्टाधारी, अष्ट संस्कृत में अष्ट का मतलब होता है आठ, यानी जिसमें आठ संकेतों का प्रयोग हो वो अष्टाधारी संख्या पद्धति। और षोडशा का मतलब होता है सोलह, संस्कृत में उसका मतलब होता है षोडशा का सोलह। तो षोडशाधारी संख्या पद्धति में क्या कितने संकेतों का प्रयोग होगा? सोलह संकेतों का। हमें उससे कोई मतलब नहीं, हमें केवल पढ़ना है दशमलव संख्या पद्धति या दाशमिक संख्या प्रणाली। तो संख्या पद्धति आप समझ गए, संख्याओं को लिखने एवं उनके नामकरण के सुव्यवस्थित नियमों को संख्या पद्धति कहते हैं। अब आते हैं संख्या पे। संख्या, संख्या क्या होती है पहले इसको जानते हैं। संख्या का जनरल परिभाषा जो दिया है वह है कितनी वस्तुएं हैं, यानी कि वो क्या दिया गया, कितनी वस्तुएं हैं का जिससे बोध या ज्ञान होता है। बोध और ज्ञान में कुछ अंतर है, वो आगे की चीज है, लेकिन यहां पे आप जानिए कि बोध और ज्ञान एक होता है। तो कितनी वस्तुएं हैं का जिससे बोध या ज्ञान होता है उसे संख्या कहते हैं। जैसे आपने एक किलो सेब लिया, अब सेब में कितने सेब हैं? एक सेब है, दो सेब हैं, तीन सेब हैं या चार सेब हैं। तो कितनी वस्तुएं हैं का जिससे बोध या ज्ञान होता है उसे संख्या कहते हैं। यह तो रहा जनरल परिभाषा। अब आते हैं इसके विकिपीडिया के अनुसार इसको देखते हैं कि विकिपीडिया क्या कहता है। विकिपीडिया यह कहता है संख्याएं वे गणितीय वस्तुएं हैं जिनका उपयोग मापने, इसको ध्यान दीजिएगा, मापने, गिनने और नामकरण करने में। जैसे मापने, मान लीजिए लंबाई मापने में एक मीटर, दो मीटर है या तीन मीटर है, यह हो गया। गिनने, कोई भी चीज को गिनने, जैसे कितनी वस्तुएं हैं, इसमें दिया जनरल परिभाषा में दिया गया था कितनी वस्तुएं हैं, जैसे कितनी वस्तुएं हैं, एक वस्तुएं हैं, दो हैं, तीन हैं या चार हैं, और उसका नामकरण करने के लिए किया जाता है। तो आप समझ गए संख्या किसे कहते हैं, कितनी वस्तुएं हैं का जिससे बोध या ज्ञान होता है उसे संख्या कहते हैं। अथवा विकिपीडिया के अनुसार हम देखें संख्याएं वे गणितीय वस्तुएं हैं जिनका उपयोग मापने, गिनने और नामकरण करने के लिए किया जाता है। इसमें मूल रूप से प्राकृतिक संख्याओं को लिया जाता है, उसकी चर्चा हम आगे करेंगे अभी इसी वीडियो में कि उसको प्राकृतिक संख्या में ही क्यों लिया जाता है, ये मैं आपको बताऊंगा। अब आते हैं अंक और संख्यांक पे। अब देखिए अंक और संख्यांक को जानते हैं। अंक और संख्यांक ये होता है, जैसे दशमलव पद्धति में हमको दशमलव पद्धति, मैंने आपको बताया कि संख्या पद्धति में हमको दशमलव संख्या पद्धति पढ़ना है। तो दशमलव संख्या पद्धति में या दशमिक संख्या प्रणाली में हम जिन दस संकेतों का प्रयोग करते हैं लिखने के लिए या वस्तुओं को गिनने के लिए या उनको मापने के लिए या नामकरण करने के लिए, तो इन जिन दस संकेतों का प्रयोग किया जाता है उसी को हम अंक या संख्यांक कहते हैं। क्या बोलते हैं? अंक या संख्यांक। और वो अंक कौन कौन से हैं? जीरो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ, यानी कि मिलके कितने अंक संख्यांक हो गए? ये दस संकेत हो गए जिन्हीं को हम जिनको हम अंक या संख्यांक कहते हैं। समझ गए आप? एक बार मैं फिर से रिपीट कर देता हूं सारी चीजें।
संख्या पद्धति किसे कहते हैं? संख्याओं को लिखने एवं उनके नामकरण के सुव्यवस्थित नियमों को संख्या पद्धति कहते हैं। इसमें कई संख्या पद्धति हैं गणित में, जैसे दशमलव संख्या पद्धति या दाशमिक संख्या पद्धति, द्विआधारी संख्या पद्धति। अब इसको द्विआधारी क्यों कहते हैं, मैंने आपको बताया, आप वीडियो को पीछे करके देख लीजिएगा। द्विआधारी संख्या पद्धति, अष्टाधारी संख्या पद्धति और षोडशाधारी संख्या पद्धति। अब संख्या किसे कहते हैं? कितनी वस्तुएं हैं का जिससे बोध या ज्ञान होता है उसे संख्या कहते हैं। अब ये तो हो गई जनरल परिभाषा। अब आते हैं उसके विकिपीडिया के अनुसार। विकिपीडिया क्या कहता है? संख्याएं वे गणितीय वस्तुएं हैं जिनका उपयोग मापने, मैंने आपको बताया मापने, जैसे लंबाई मापने, मेरी लंबाई मापने, आपकी लंबाई मापने, जिस मोबाइल में आप वीडियो देख रहे हैं उस मोबाइल की वीडियो, मोबाइल की लंबाई और चौड़ाई नापने, लंबाई या चौड़ाई या ऊंचाई मापने, गिनने कितनी वस्तुएं हैं, जैसे एक सेब है, दो सेब है, या एक मोबाइल है, या एक ग्रह है, दो उपग्रह है, कि कितनी चीजें हैं, कितनी वस्तुएं हैं, उनको गिनने और नामकरण करने करने के लिए किया जाता है। समझ गए? संख्या कितनी वस्तुएं हैं का जिससे बोध ज्ञान होता है उसे संख्या कहते हैं, या संख्याएं वे गणितीय वस्तुएं जिनका उपयोग मापने, गिनने और नामकरण करने के लिए किया जाता है। अंक और संख्याओं को जानते हैं। अंक और संख्या मैंने आपको बताया, दशमलव संख्या पद्धति या दाशमिक संख्या प्रणाली में हम जिन दस संकेतों का प्रयोग करते हैं उनको हम कहते हैं अंक या संख्यांक। वो कौन कौन से हैं? वो हैं जीरो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, नौ। यानी कि अंकगणित में इन्हीं दस अंक संकेतों की सहायता से हम सारी वस्तुओं को गिन सकते हैं, सारी वस्तुओं को लिख सकते हैं। यानी अंकगणित में कोई भी अंक हमको लिखना हो, कोई भी अंक हमको रिप्रेजेंट करना हो, प्रदर्शित करना हो, रिप्रेजेंट मतलब प्रदर्शित करना, रिप्रेजेंट करना हो, उसको हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। समझ गए आप? अच्छा, संख्या और अंक और संख्यांक तो हम जान लिए। इसके बाद हम जानते हैं, इससे पहले हमको जानना चाहिए था संख्याओं का विकास, लेकिन इसको इसलिए समझना आवश्यक था क्योंकि संख्या जब आप समझ गए तो संख्याओं का विकास समझने में कठिनाई नहीं होगी। इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए हम देखते हैं संख्याओं का विकास। संख्याओं को, संख्याओं का विकास मूल रूप से प्राकृतिक संख्या को ही पहले माना जाता था, यानी कि जो प्राकृतिक संख्या थी उसी को हम संख्या मानते थे और जो संख्या थी उसी को हम प्राकृतिक संख्या मानते थे। लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब अगर आप कोई, कोई संख्या बोलते हैं तो वो प्राकृतिक संख्या भी हो सकती है, पूर्ण संख्या भी हो सकती है, परिमेय संख्या भी हो सकती है, अपरिमेय संख्या भी हो सकती है, सम संख्या हो सकती है, विषम संख्या हो सकती है, अभाज्य संख्या हो सकती है, भाज्य संख्या हो सकती है, रामानुजन संख्या हो सकती है, संपूर्ण संख्या हो सकती है, इत्यादि कोई भी संख्या हो सकती है। तो देखते हैं कि संख्याओं का विकास, संख्याओं का विकास कुछ इस प्रकार से हुआ। किस प्रकार से हुआ? पहले प्राकृतिक संख्या, प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, पूर्ण संख्या, अनुवर्ती या उत्तरवर्ती संख्या, अनुवर्ती या उत्तर, इसको अनुवर्ती या उत्तर उत्तरवर्ती क्या बोलते हैं? उत्तर मतलब बाद में, यानी कि जो बाद में आया। अनु, अनुवर्ती, अनुवर्त, अनुज मतलब होता भी है, अनुज मतलब छोटा नहीं होता, अनुज मतलब होता है कि जो बाद में पैदा हुआ उसको हम बोलते हैं अनुज, इसीलिए इसको कहा जाता है अनुवर्ती, यानी कि जो बाद में आया। और उत्तरवर्ती यानी कि दोनों सेम ही है, अनुवर्ती या उत्तरवर्ती संख्या। प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, अनुवर्ती या उत्तरवर्ती संख्या, पूर्ववर्ती संख्या, पूर्ववर्ती संख्या, परिमेय संख्या, परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, भाज्य संख्या, अभाज्य संख्या, सम संख्या, विषम संख्या, सह अभाज्य संख्या, पूर्ण संख्या, रामानुजम संख्या। आगे भी और संख्याएं हैं, लेकिन हम मूल रूप से इन संख्याओं को ही जान लेते हैं, जिसमें सिलेबस में आपके केवल है प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, अनुवर्ती या उत्तरवर्ती संख्या, पूर्ववर्ती संख्या। एक चीज और है आपके सिलेबस में, कक्षा छह के विषय गणित अभ्यास एक के प्राकृतिक एवं पूर्ण संख्या अभ्यास के, यानी कि पहले चैप्टर में आपके प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, अनुवर्ती या उत्तरवर्ती संख्या, पूर्ववर्ती संख्या और क्या है अस्थानी मान। अस्थानी मान को हम अगले चैप्टर में देखेंगे, अगले वीडियो में देखेंगे। लेकिन प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, अनुवर्ती संख्या या उत्तरवर्ती संख्या और पूर्ववर्ती संख्या की चर्चा भी हम आगे करेंगे। तो क्या है पूर्ण संख्या और रामानुजम संख्या। सत्रह सौ उनतीस को ही हम बोलते हैं रामानुजम संख्या। इसकी चर्चा आपको अगले चैप्टर, अगले क्लास में मिलेगी, लेकिन इतनी चीजें हम मूल रूप से जानते हैं। संख्याओं का विकास, प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, अनुवर्ती उत्तरवर्ती संख्या या पूर्ववर्ती संख्या, परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, भाज्य अभाज्य, सम विषम, स अभाज्य, पूर्ण संख्या, रामानुजम संख्या। आगे भी और संख्याएं हैं, लेकिन हम इतनी संख्याओं की चर्चा करेंगे। तो इसमें आपके सिलेबस में क्या क्या है? आपके सिलेबस में सिर्फ है प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, अनुवर्ती उत्तरवर्ती संख्या और पूर्ववर्ती संख्या, और एक और है स्थानीय मान।
तो आते हैं अब आपके सिलेबस पे ही सीधे आते हैं कि प्राकृतिक संख्याएं क्या होती हैं। अब जानेंगे पूर्ण संख्याएं क्या होती हैं, उत्तरवर्ती और अनुवर्ती संख्याएं क्या होती हैं, पूर्ववर्ती संख्याएं क्या होती हैं। इसी क्रम में आगे बढ़ते हुए हम आते हैं आपके पहले चैप्टर के मेन सिलेबस पे, प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, पूर्ववर्ती संख्या, उत्तरवर्ती संख्या या अनुवर्ती संख्या। आपके सिलेबस में, इस चैप्टर के सिलेबस में एक चीज और स्थानीय मान। स्थानीय मान की चर्चा हम अगले वीडियो में करेंगे जब हम इस चैप्टर का न्यूमेरिकल सॉल्व कराएंगे। मैंने आपको बताया था कि एक चैप्टर के दो क्लास होंगे। पहले क्लास में न्यूमेरिकल, एक क्लास में न्यूमेरिकल बताए जाएंगे और एक क्लास में उस चैप्टर को पूरा समझाया जाएगा कि उस चैप्टर में क्या-क्या सिलेबस में है, क्या-क्या हमको पढ़ना है, कैसे हमको पढ़ना है, उसकी परिभाषाएं क्या हैं और उसके बारे में हम जानेंगे और आगे एक क्लास में हम उसके न्यूमेरिकल को सॉल्व करेंगे। तो आते हैं पहले टॉपिक पे, प्राकृतिक संख्या। प्राकृतिक संख्या क्या, क्या होती है? गिनती की संख्याओं को प्राकृतिक संख्या कहते हैं। जैसे मान लीजिए आपको गिनना हो कि आपके घर में कितने भाई हैं, वो आप गिन लिए, प्राकृतिक संख्या हो गई। आपके क्लास में कितने बच्चे हैं, वो आप गिन लिए, प्राकृतिक संख्या हो गई। आपके स्कूल में कितने टीचर हैं, वो आप गिन लिए, प्राकृतिक संख्या हो गई। आपके घर में कितनी मोबाइल है, वो आप गिन लिए, प्राकृतिक संख्या हो गई। मैंने यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर दी, कितनी लाइनें हैं, ये प्राकृतिक संख्या हो गई। मान लीजिए रक्षाबंधन था, रक्षाबंधन में आपके हाथ में कितनी राखी बंधी है, वो प्राकृतिक संख्या हो गई। आपके विद्यालय में कितने कमरे हैं, प्राकृतिक संख्या हो गई। मान लीजिए रेलगाड़ी जा रही है, उस, उसमें कितने डिब्बे लगे हुए हैं, वो प्राकृतिक संख्या हो गई। आप किसी सवारी गाड़ी में जा रहे हैं, उस सवारी में कितने लोग बैठे हुए हैं, वो प्राकृतिक संख्या हो गई। समझ गए आप? प्राकृतिक संख्या किसे कहते हैं? गिनती की संख्याओं को प्राकृतिक संख्या कहते हैं। जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, dot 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 dot, infinite. Infinite मतलब अनंत। और सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या का स-, सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या को ज्ञात करना असंभव है। अगर आप पैदा हुए, पैदा होते हुए अगर आप सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या को लिखना प्रारंभ कीजिए और आप मरते दम तक सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या को लिख नहीं सकते। इस बात को आप जान लीजिए। तो प्राकृतिक संख्या क्या है? गिनती की संख्याओं को प्राकृतिक संख्याएं कहते हैं। ये रही प्राकृतिक संख्या। अब आते हैं पूर्ण संख्या पे। पूर्ण संख्या क्या होती है? संख्या परिवार में जब जीरो को ऐड कर देते हैं तब क्या हो जाती है? वो पूर्ण संख्या हो जाती है। जैसे जीरो, एक, दो, तीन, यानी कि प्राकृतिक संख्या जो दी गई है एक, दो, तीन, चार, पांच, infinite, dot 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 infinite, इसमें आप जीरो को ऐड कर दीजिए, जीरो, तो ये क्या हो जाएगी? पूर्ण हो जाएगी। अब इसको पूर्ण संख्या क्यों बोला गया है, इसको जान लेते हैं पहले। पूर्ण संख्या इसलिए बोला गया है क्योंकि इसकी सहायता से आप संसार में गणित की कितनी भी वस्तुएं आप गिने आप उसको लिख सकते हैं। इससे तो आप प्राकृतिक संख्या से आप संख्याओं, वस्तुओं को केवल गिनते हैं, गिनती की वस्तु को प्राकृतिक संख्या कहते हैं। लेकिन आप अगर आपको लिखना हो तो आप इससे सभी संख्याओं को लिख नहीं सकते। सभी संख्याओं को लिखने के लिए आपको पूर्ण संख्या, पूर्ण संख्या की मदद लेनी पड़ेगी। जैसे मैं आपको बताता हूं, मान लीजिए आपने आपके क्लास में सौ विद्यार्थी हैं, तो इसकी सहायता में, इसकी सहायता से आप सौ नहीं लिख सकते। क्यों? क्योंकि इसमें जीरो है ही नहीं, तो आप सौ लिख नहीं पाएंगे। और इसमें जीरो दिया गया है, इससे आप निन्यानवे तो लिख सकते हैं, छह के बाद सात आठ नौ, इससे आप निन्यानवे तो लिख सकते हैं, लेकिन आपको सौ लिखना हो तो आप एक के आगे डबल शून्य नहीं लगा सकते। क्यों? क्योंकि प्राकृतिक संख्या में शून्य को ऐड नहीं किया जा सकता, नहीं किया जा सकता, नहीं किया जाता है। तो क्या हुआ, प्राकृतिक संख्या में जीरो को हम ऐड नहीं कर सकते, इसलिए हम सौ को लिख नहीं सकते। यानी कि प्राकृतिक संख्या की मदद से आ, सभी वस्तुओं को लिख नहीं सकते, लेकिन पूर्ण संख्या की मदद से हम सभी वस्तुओं को गिन भी सकते हैं और लिख भी सकते हैं। जैसे मान लीजिए आपकी क्लास में सौ विद्यार्थी हैं, तो सौ विद्यार्थी आपने गिन लिया, लिखना हो तब तब आप लिखेंगे एक, उसके आगे शून्य और शून्य, तो आपने शून्य की मदद ली और ये पूर्ण संख्या में आता है, तो आप क्या कहेंगे कि पूर्ण संख्या में जब जीरो, प्राकृतिक संख्या में जब जीरो परिवार को ऐड कर दिया जाता है, प्राकृतिक संख्या में जब जीरो को ऐड कर दिया, कर दिया जाता है तो जो संख्या परिवार हमको प्राप्त होती है वो कौन सी संख्या, वो कौन सी संख्या होती है? वो होती है पूर्ण संख्या। और सबसे बड़ी पूर्ण संख्या को ज्ञात करना भी असंभव है। अगर आप पैदा हो, पैदा हो जाइए और मरते दम तक अगर आप लिखिए सबसे बड़ी पूर्ण संख्या या सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या, तो आप ज्ञात नहीं कर सकते कि सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या कौन सी है और सबसे बड़ी पूर्ववर्ती संख्या, सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या कौन सी है और सबसे बड़ी पूर्ण संख्या कौन सी है। आप समझ गए प्राकृतिक संख्या क्या होती है? गिनती की संख्याएं, यानी कि जिनको हम गिन सकें, लिख सके ना लिख सके वो बात की बात है, लेकिन जिनको हम गिन सके वो होती है प्राकृतिक संख्या। मैंने आपको संख्या में बताया था कि संख्याएं वे वस्तुएं, वे गणितीय वस्तुएं हैं जिनकी सहायता से हम नामकरण कर सकें, वस्तु को गिन सकें, माप सकें। अब मैंने आपको उसी में बताया था कि वो मूल रूप से प्राकृतिक संख्याएं होती हैं। क्यों? क्योंकि हम उसको गिन सकते हैं। मान लीजिए आपके, आपके पास दो आंखें हैं, अगर आप इसको, वो मैंने बताया था कि वो मूल रूप से प्राकृतिक संख्या ही होती है। पूर्ण संख्या क्यों नहीं होती है? इसलिए नहीं होती है क्योंकि मान लीजिए अगर आपको अपनी दोनों आंखें गिननी हो और पूर्ण संख्या से अगर आप पूर्ण संख्या के पहले संकेतों से अगर आप प्रारंभ करेंगे तो पहला संकेत क्या है? जीरो, और दूसरा है एक। लेकिन आपके पास है दो आंखें और आप जब गिनेंगे तो क्या हो जाएगा? पहला हो जाएगा जीरो और दूसरा हो जाएगा एक, तो पूर्ण संख्या की मदद से ये हो जाएगा गलत। लेकिन अगर प्राकृतिक संख्या की मदद से हम गिनेंगे, प्राकृतिक संख्या में शुरुआत ही एक, एक से होती है, तो आप अगर आप अगर आप प्राकृतिक संख्या की मदद से गिनेंगे तो क्या हो जाएगा? मान लीजिए आपके पास दो आंखें हैं तो गिनना प्रारंभ करेंगे एक और दो, तो क्या हो जाएगा? प्राकृतिक संख्या ही मूल रूप से संख्याएं पहले थी, लेकिन आगे चल के प्राकृतिक संख्या, पूर्ण संख्या, इसकी चर्चा हम कर चुके हैं, इसकी चर्चा दोबारा नहीं करेंगे। तो प्राकृतिक संख्या आप समझ गए, गिनती की संख्याओं को प्राकृतिक संख्या कहते हैं। जैसे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह, आगे आप गिनते जाइए, आप गिन नहीं पाएंगे सबसे बड़ी प्राकृतिक संख्या कौन सी है। ऐसे ही पूर्ण संख्या, पूर्ण संख्या क्या है?
प्राकृतिक संख्या परिवार में जीरो को ऐड कर देने पर जो संख्या परिवार हमको प्राप्त होती है, जो संख्या परिवार हमको प्राप्त होती है वो हो जाती है पूर्ण संख्या। समझ गए आप? प्राकृतिक संख्या और पूर्ण संख्या में अंतर क्या है? प्राकृतिक संख्या एक से प्रारंभ होती है, एक दो तीन चार पांच होते हुए अनंत तक जाती है, और पूर्ण संख्या जीरो से प्रारंभ होते हुए जीरो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ अनंत तक ऐसे चलती जाती है। अब आते हैं पूर्ववर्ती संख्या पे। पूर्ववर्ती संख्या होती कहते हैं, होती क्या है? पूर्व मतलब पहले जानते होता क्या है? पूर्व मतलब पहले, पूर्व मतलब क्या होता है? पहले। पहले मतलब जैसे मान लीजिए आप लाइन में खड़े हैं, आपके आगे कोई खड़ा है, इसका मतलब वो आपसे पहले है। मान लीजिए आप किसी चीज को खरीदने के लिए लाइन में लगे हुए हैं, तो आपसे पहले जो लाइन में लगा हुआ है, आपके आगे जो है वो आपसे पहले है, तो उसका मतलब क्या होता है? पूर्व, पूर्ववर्ती संख्या। और पूर्ववर्ती संख्या को अगर हम देखें तो पूर्ववर्ती संख्या होती क्या है? पूर्ववर्ती संख्या मतलब प्राकृतिक संख्या के एक पहले की संख्या को पूर्ववर्ती संख्या बोलते हैं। मैं आपको बताया पहले, पूर्व मतलब पहले, तो पूर्ववर्ती संख्या क्या होती है? प्राकृतिक संख्या के एक पहले वाली संख्या पूर्ववर्ती संख्या होती है। जैसे प्राकृतिक संख्या अगर आप दो ले लिए, ठीक, प्राकृतिक संख्या अगर आप दो ले लिए तो दो के पहले क्या आता है? दो के पहले आता है एक, तो एक क्या हो गया? दो का पूर्ववर्ती हो गया। मान लीजिए अगर आप ले लिए पांच, पांच ले लिए तो पांच का पूर्ववर्ती, पूर्ववर्ती मतलब पहले, तो पांच के पहले क्या आता है? पांच के पहले क्या आता है? चार, तो चार क्या हो जाएगा? चार पांच का पूर्ववर्ती है। अगर मान लीजिए आप ले लिए सौ, सौ आप ले लीजिए, तो सौ का पूर्ववर्ती क्या हो जाएगा? सौ का पूर्ववर्ती मतलब सौ के एक पहले, जैसे मैंने आपको बताया अगर आप लाइन में लगे हुए हैं तो आपके जस्ट एक पहले कौन लाइन में लगा हुआ है, वह है आपका पूर्ववर्ती। मान लीजिए आप कोई चीज लेने के लाइन में लगे हुए हैं और आपके एक पहले कौन लाइन में लगा हुआ है, वो है आपका जस्ट पहले जो आपके लगा हुआ है वो है आपका पूर्ववर्ती। तो अब सौ का पूर्ववर्ती क्या हो जाएगा? सौ के जस्ट एक पहले, एक पहले मतलब सौ के एक पहले क्या आएगा? निन्यानवे। अगर आपको मान लीजिए आपको मैंने दे दिया कि नौ का पूर्ववर्ती ज्ञात कीजिए, तो नौ का पूर्ववर्ती मतलब नौ के ठीक पहले, नौ के ठीक पहले क्या आता है? आप लिख लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, तो आप क्या देखेंगे? नौ के एक पहले क्या आता है? आठ, तो नौ का पूर्ववर्ती क्या हो जाएगा? आठ। अच्छा ठीक है, मान लीजिए आपने ये देख लिया एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, अब ये छोटी संख्या तो आपने ज्ञात कर लिया, मान लीजिए बहुत बड़ी संख्या हो तब कैसे ज्ञात करेंगे? मान लीजिए आपको दे दिया नौ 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 नौ, ठीक, इतनी दी हुई है। अब इसका अगर आपको पूर्ववर्ती ज्ञात करना है तो कैसे ज्ञात करेंगे? बस इसमें से एक माइनस कर दीजिए, इसमें से आप एक माइनस कर दीजिए, आपको उस इस संख्या का पूर्ववर्ती ज्ञात हो जाएगा। तो माइनस कर दीजिए, मान लीजिए नौ अब इसमें से अगर आपको एक माइनस करना है तो नौ में से एक गया आठ, यहाँ पे हो जाएगा नौ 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 नौ, हो गया। इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, यानी कि निन्यानवे लाख निन्यानवे हजार नौ सौ अंठानवे किसका पूर्ववर्ती है? निन्यानवे लाख निन्यानवे हजार नौ सौ निन्यानवे का। समझ गए? पूर्ववर्ती संख्या क्या होती है? प्राकृतिक संख्या के ठीक पहले की संख्या को, प्राकृतिक संख्या के, प्राकृतिक संख्या के ठीक पहले की संख्या को पूर्व, उसका, उस अंक का पूर्ववर्ती बोलते हैं, उस अंक या संख्या अंक का पूर्ववर्ती बोलते हैं। तो पूर्ववर्ती आपको समझ में आ गया। अब आते हैं अनुवर्ती या उत्तरवर्ती। अनुवर्ती या उत्तरवर्ती क्या होता है? अनुवर्ती या उत्तरवर्ती भी पूर्ववर्ती की तरह होता है। देखते हैं, उत्तर मतलब होता है बाद, या अनु मतलब ही होता है बाद। अनुज मतलब होता है छोटा, अनुज मतलब एक्चुअली छोटा नहीं होता है, अनुज मतलब होता है बाद, यानी कि अनुज मतलब जो आपसे बाद में आया हो, जो आपसे बाद में पैदा हुआ है उसको बोलते हैं अनुज। तो अनु मतलब क्या होता है? बाद। उत्तर मतलब क्या होता है? बाद। यानी कि प्राकृतिक संख्या के ठीक बाद वाली संख्या को उसका उत्तरवर्ती या अनुवर्ती संख्या बोलते हैं। जैसे मान लीजिए आप लाइन, मैंने आपको एग्जांपल बताया था, आप लाइन में लगे हुए हैं, आपके जो एक पहले लगा हुआ है वो आपका पूर्ववर्ती हो गया, आपके जो एक बाद में लगा है वो आपका उत्तरवर्ती या अनुवर्ती हो गया। तो अगर आपको उत्तरवर्ती या अनुवर्ती संख्या ज्ञात करना है, मान लीजिए कोई संख्या दी हुई है एक, हाँ एक चीज और जान लीजिए आप, पूर्ववर्ती संख्या में आप एक का पूर्ववर्ती ज्ञात नहीं कर सकते, एक का पूर्ववर्ती आप नहीं बता सकते। क्यों? क्योंकि प्राकृतिक संख्या के ठीक एक पहले की संख्या को उसका पूर्ववर्ती संख्या कहते हैं। तो एक के पहले की संख्या कोई होती नहीं है, तो आप इसका पूर्ववर्ती आप ज्ञात ही नहीं कर सकते, लेकिन उत्तरवर्ती इसका आप ज्ञात कर सकते हैं। मान लीजिए एक का उत्तरवर्ती आपको ज्ञात करना हो तो आप एक में प्लस एक ऐड कर दीजिए, तो एक में ऐड, एक ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा? दो। यानी कि प्राकृतिक संख्या के एक बाद की संख्या को क्या बोलते हैं? उत्तरवर्ती या अनुवर्ती संख्या। मान लीजिए आपको दे दिया गया निन्यानवे, निन्यानवे का आपको उत्तरवर्ती या अनुवर्ती संख्या बताना है, तो निन्यानवे में आप क्या कीजिए, एक ऐड कर दीजिए। निन्यानवे में आप अगर आप एक ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, निन्यानवे प्लस एक हो जाएगा सौ, यानी कि निन्यानवे का उत्तरवर्ती अनुवर्ती क्या हो जाएगा, सौ। समझ में आ गया? फिर से रिपीट करते हैं। प्राकृतिक संख्या, गिनती की संख्या को हम प्राकृतिक बोलते हैं, प्राकृतिक संख्या बोलते हैं। जैसे एक दो तीन चार पांच डॉट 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 इनफाइनाइट, अनंत तक चले जाइए। पूर्ण संख्या क्या होता है? प्राकृतिक संख्या परिवार में जीरो को ऐड कर देने पे, जीरो को जोड़ देने पे जो संख्या परिवार हमको प्राप्त होती है वो क्या हो जाती है, पूर्ण संख्या। तो प्राकृतिक संख्या और पूर्ण संख्या में केवल एक छोटा सा डिफरेंस है। प्राकृतिक संख्या में जीरो को नहीं लिया जाता है और पूर्ण संख्या में जीरो को लिया जाता है।
आ गए पूर्ववर्ती संख्या पे। पूर्ववर्ती संख्या प्राकृतिक संख्या के ठीक पहले की संख्या होती है, यानी कि प्राकृतिक संख्या जो दी हुई है उसके ठीक पहले की होती है, उसके ठीक पहले की संख्या उसकी पूर्ववर्ती संख्या होती है। लेकिन इसमें एक का पूर्ववर्ती संख्या, एक का पूर्ववर्ती नहीं होता है, क्योंकि एक के पहले कोई संख्या है ही नहीं प्राकृतिक संख्या में। तो क्या हो जाएगा, पूर्ववर्ती संख्या क्या हो जाएगा, एक का कोई नहीं होगा, लेकिन बाकी सभी प्राकृतिक संख्याओं की पूर्ववर्ती संख्याएं होती हैं। उत्तरवर्ती या अनुवर्ती संख्या क्या होती है, प्राकृतिक संख्या के, प्राकृतिक संख्या के ठीक उसके बाद की संख्या को उसका उत्तरवर्ती या अनुवर्ती संख्या कहते हैं। समझ में आ गया, प्राकृतिक पूर्ण पूर्ववर्ती संख्या और उत्तरवर्ती या अनुवर्ती संख्या। आपके सिलेबस में एक चीज और है, स्थानीय मान, उसको हम आगे के चैप्टर में डिस्कस करेंगे। ये क्लास यहीं पे खत्म होता है। कक्षा छह अभ्यास एक, कक्षा छह के गणित अभ्यास एक, प्राकृतिक एवं पूर्ण संख्याओं का ये अभ्यास यहीं पे खत्म होता है। आगे जो लेसन आएगा वो न्यूमेरिकल सॉल्व कराया जाएगा उसमें, और उसमें स्थानीय मान बताया जाएगा। ठीक, आज का ये सेशन यहीं पे समाप्त होता है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, इस वीडियो को शेयर कीजिए, ताकि इससे और भी बच्चे, जो भी कक्षा छः के बच्चे पढ़ने वाले हों, इस समय लॉकडाउन है तो कोई बच्चे कहीं जा नहीं सकते, तो जिनके घर में भी मोबाइल है वो बच्चे उसका लाभ ले सकें, इस कक्षा का लाभ ले सकें। इसलिए आप इस वीडियो को शेयर कीजिए अगर आपको अच्छा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए, ताकि आगे के वीडियो जो आते रहें वो आप तक सबसे पहले पहुँचे।